कोशिका कोशिका कोशिका, ये आखिर है क्या, किसे कहते हैं, क्या होता है, इससे आप क्या समझते हैं, क्यों कहते हैं जीवन की मूलभूत इकाई। तो आज के इस video में मैं आपको यही क्लियर करने वाला हूं। तो गाइस स्वागत है आप सभी का हमारा यूट्यूब चैनल science mahal पर। तो आइए दोस्तों अब हम उतर जाते हैं बहुत ही बारीकी से और समझाते हैं कि आखिर ये कोशिका होती क्या है। अगर हम इंग्लिश में देखें तो हमारा कोशिका का होता है cell. जी हाँ, क्या होता है, cell यहाँ पर होता है। तो गाइस यहाँ पर मैं आपको बहुत ही बारीकी से बताऊंगा, अगर आपको समझ ना आएगी ना तो video के नीचे यार कुछ भी लिख देना, ठीक है। और हाँ साथी, समझना और न समझना सिर्फ आपके ऊपर निर्भर करता है, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर आप देखेंगे तो बहुत ही बारीकी से यार मैंने लिख क्या रखा है, आप यहाँ पर ताकिए या देखिए। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है कि कोशिका का अध्ययन साइटोलॉजी कहलाता है। जी हाँ गाइस, हमारा जो कोशिका होते हैं उनका अध्ययन क्या कहलाता है, साइटोलॉजी कहलाता है। तो आपको यहाँ पर ये बात ख्याल रखनी है। गाइस यहाँ पर मैं आपको ये क्लियर कर दूं कि कुछ बातें ऐसी हैं जिसको याद करना होगा और कुछ बातें ऐसे हैं जिनको यार ध्यान रखना होगा। आप हर एक video को क्लिक कीजिए यूट्यूब पर, आपको हर video में ऐसा नहीं है कि आपको समझाया ही जाएगा, कुछ बातें यार खुद से याद करनी होती है। तो आप यहाँ पर देखेंगे तो आगे की जो बातें हैं बहुत ही आसान है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि सभी सजीव अनगिनत सूक्ष्म इकाई से बने हुए हैं जिन्हें हम कहते हैं कोशिका। जी गाइस, जिन्हें हम क्या कहते हैं, कोशिका कहते हैं। तो यहाँ पर आपको समझना ये है कि सभी सजीव, सजीव तो आपको पता है ना, हम सजीव आप भी सजीव, तो सभी सजीव अनगिनत यानी बहुत सारे जो जिसको हम गिन ही नहीं सकते। एक एग्जाम्पल लेंगे तो क्या बालू को या आप गिन सकते हैं? नहीं गिन पाएंगे, तो वो क्या है, अनगिनत है। तो अनगिनत सूक्ष्म, सूक्ष्म कहने का मतलब यह है कि वो बहुत ही छोटा यार, और इकाई आप समझ रहे हैं एक, ठीक है, छोटा छोटा कण। यहाँ पर आप देखेंगे तो सभी सजीव अनगिनत सूक्ष्म छोटे छोटे कणों से मिलकर बने हुए हैं, जिन्हीं को हम क्या कहते हैं, कोशिका कहते हैं। तो कोशिका का परिभाषा ये है, आप यहाँ पर समझ पाएंगे, ठीक है। तो बस यहाँ पर आपको समझना क्या है कि हम हैं, आप हैं, बहुत सारे कोशिका मिलेंगे ना तो हम एक बॉडी का, हमारा जो बॉडी का निर्माण होता है, आगे हम बहुत ही आसानी से बारीकी से पढ़ेंगे, तो यहाँ पर आप ध्यान मत दीजिए, ओके। तो यहाँ पर आप काफ़ी बातें हैं जिसको याद करना है और आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि कोशिका का अंग्रेजी शब्द क्या होता है। जी हाँ, कोशिका का अंग्रेजी शब्द आपको होता है cell. जी हाँ गाइस, क्या होता है, cell. और cell शब्द जो है वो लैटिन भाषा के आप देख सकते हैं सेलुला से लिया गया है, ओके। और जिसका अर्थ क्या होता है गाइस, जिसका अर्थ होता है छोटा कमरा, समझे। तो ये बातें हैं, आपको काफ़ी ख्याल रखनी होगी। और गाइस यहाँ पर आप देखेंगे तो बहुत ही आसानी से लिखा हुआ है कि सर्वप्रथम अंग्रेज वैज्ञानिक रॉबर्ट हुक ने सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में मृत कोशिका का खोज किया, मृत कोशिका का खोज किया गया किनके द्वारा? तो आपको रॉबर्ट हुक के द्वारा। अगर आपसे पूछ दिया जाए कि मृत कोशिका यानी मारा हुआ कोशिका का खोज कौन वैज्ञानिक किए थे, तो आपको कहना है क्या? रॉबर्ट हुक, ठीक है। और साथ ही यहाँ पर देखेंगे तो बहुत ही आसान है। हाँ गाइस, अगर आप इसको लिखना चाहते हैं ना तो वीडियो को रोककर और आसानी से लिखिए, ओके। तो यहाँ पर आप समझिए कि यहाँ पर लिखा क्या हुआ है, एंटोन वॉन लीवेनहॉक, ये उनका पूरा नाम है और शॉर्ट में कहेंगे तो लीवेनहॉक भी इनको कह सकते हैं। और लीवेनहॉक या इनको एक और नाम से कह सकते हैं जिनको कहते हैं यार एक डच वैज्ञानिक। ये क्या किए थे कि सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में ना जीवित कोशिका को इन्होंने देखे थे कि ये जीवित कोशिका कब देखे थे, तो आपको यहाँ पर ख्याल क्या रखनी है सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में। अगर आपसे पूछ दिया जाए कि मृत कोशिका का खोज कौन किए थे, तो आपको यहाँ पर ख्याल रखना है रॉबर्ट हुक और जीवित कोशिका यानी जिंदा कोशिका। तो जिंदा कोशिका का खोज किसने किए थे, तो आप याद रखते हैं एक डच वैज्ञानिक, ओके। तो ये बात है जो कि आपको याद करना होगा। आप यहाँ देखिए या किसी और के वीडियो देखिए, आपको वही मिलेगा जो मैं यहाँ पर दूंगा, ओके। तो साथ ही आप देखते हैं यहाँ पर लिखा क्या हुआ है, आप यहाँ पर आसानी से समझिए। अगर आप यहाँ पर समझेंगे तो बहुत ही बारीकी से लिखा हुआ है। आप समझिए कि कोशिका, जी गाइस, कोशिका सजीव के शरीर की वह छोटी संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई है जो स्वतंत्र रूप से जीवन की क्रियाओं को चलाने में क्षमता रखती है। इसीलिए इसे हम क्या कहते हैं, जीवन की मूलभूत इकाई कहते हैं। अभी मैं आपको क्लियर करूंगा कि जीवन की मूलभूत इकाई कोशिका को क्यों कहते हैं। तो ये छोटी बात है, आपको यहाँ पर आपको घबरानी नहीं है। आप यहाँ पर आसानी से किसी जगह पर आप इसको लिख लीजिए, ओके। तो आगे की बातें हम समझाते हैं कि कोशिका को हम जीवन की मूलभूत इकाई क्यों कहते हैं। आप ऐसे समझेंगे ना यार कि आप भूलेंगे नहीं, और आपको पता भी है कि समझना हमको ही ऊपर निर्भर करता है, आपको ही ऊपर, ठीक है। और आगे की जो बात हमारा आ जाता है वो आ जाता है कोशिका की संरचना। अभी हम बात करेंगे, आप घबराइए मत यार, आप सही जगह पर आए हो, ओके। तो यहाँ पर आप देखोगे तो लिखा क्या हुआ है, कोशिका की संरचना। अब कोशिका की संरचना, कोशिका तो आपको पता है, ठीक है। और संरचना का मतलब ये होता है कि उसका आकार कैसा है, उसका प्रकार कैसा है, उसका आकृति कैसा है। तो आप यहाँ पर इसमें से समझ पाएंगे। तो मैंने यार यहाँ पर लिख क्या रखा है, आप यहाँ पर समझ पाएंगे। तो यहाँ पर आप आसानी से देखेंगे तो दिख क्या रहा है कि कोशिका विभिन्न आकार का होता है, ठीक है। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने क्या लिख रखा है कि कोशिका अनेक आकृति की होती है, और यहाँ पर इजीली भी समझ पाएंगे। तो यहाँ पर मैं पहले बता रहा हूँ कि कोशिका विभिन्न आकार की होती है जो 0.1 माइक्रोमीटर से वन मीटर तक यहाँ पर होती है। तो छोटी छोटी बातें आपको यहाँ पर याद रखना ही पड़ेगा, क्योंकि ऐसी बातें जो समझ नहीं सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि कोशिका अनेक कोशिका के अनेक आकृति होती है। जैसे आप देखेंगे तो बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। क्या? तो गोलाकार होती है, चौकोर होती है, बहुभुजाकार होती है, अंडाकार होती है और गाइस यहाँ पर अनियमित आकार की होती है। तो कोशिका अगर आपसे पूछ दिए जाए कि इसका आकृति कैसा होता है गाइस, तो इनका अनियमित आकार का होता है, या तो गोल मटोल या कुछ भी आकार का ये हो सकता है। तो ये छोटी बातें हैं जो कि ख्याल रखना होगा यार, ओके। तो साथ ही आप यहाँ पर समझेंगे तो आप, मैं आपको अब क्या सिखाने वाला हूँ, अब यहाँ पर समझिए। आ गए हैं आप बहुत ही आसानी से दुनिया की ओर, और आप देखिए यहाँ पर मैं लिख क्या रखा हूँ कि कोशिका को जीवन की मूलभूत इकाई क्यों कहा जाता है। तो अब आपको क्लियर होगा कि कोशिका को जीवन की मूलभूत इकाई क्यों कहते हैं, ओके। तो अब आप यहाँ पर ख्याल रखो यार, बहुत ही आसान है, बस डरनी नहीं है। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको दिख क्या रहा है, पहले आप देखिए। तो यहाँ पर दिख रहा है सेल, सेल यानी कोशिका, टिश्यू यानी ऊतक, ऑर्गन यानी अंग, ऑर्गन सिस्टम यानी अंग तंत्र, और यहाँ पर है बॉडी यानी शरीर। अब आपको समझना ये है कि कोशिका को जीवन की मूलभूत इकाई क्यों कहते हैं, क्योंकि आप सब यहाँ पर ध्यान दीजिए, कोशिका जो हमारा होता है ना, शरीर की सबसे छोटी क्या होती है, इकाई होती है। जिस तरह हमारे घरों में, जिस तरह हमारा जो घर होता है, ईंटा, बालू, कंकड़, ये सब चीज़ों से मिलकर बना होता है, उसी प्रकार हमारा जो शरीर होता है ना, वो कोशिका से मिलकर बना होता है, ठीक है। तो गाइस इसीलिए हम इसको कहते हैं शरीर की क्या छोटी मोटी क्या कह सकते हैं, मूलभूत इकाई इसको हम कहते हैं। अब यहाँ पर आपको समझना ये है कि यार यहाँ पर कोशिका जो होती है, आप यहाँ पर देखिए तो कोशिका हमारे क्या है, शरीर की सबसे छोटी इकाई है। तो आप यहाँ पर समझेंगे तो लिखा क्या हुआ है, टिश्यू। अब ये क्या है, टिश्यू। तो गाइस जब आपस में दो या दो से बहुत सारे समान कोशिका मिल जाएंगे तो वे आपको टिश्यू निर्माण करते हैं। तो कोशिका मिलकर आपको क्या बनाते हैं, टिश्यू बनाते हैं। तो ये बातें छोटी छोटी है जो कि आप आसानी से समझ पाएंगे। तो कोशिका मिलकर क्या बनाती है, टिश्यू। टिश्यू यानी कह सकते हैं ऊतक। और गाइस ऊतक मिलकर के बहुत सारे ऊतक मिलकर के और आपको बना देते हैं अंग, यानी कह सकते हैं ऑर्गेन। जी हाँ गाइस, ये ख्याल रखनी पड़ेगी। और गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑर्गेन, जैसे अंग मिलकर के आपको क्या बनाते हैं, ऑर्गेन सिस्टम, यानी कह सकते हैं अंग तंत्र। और अंग तंत्र मिलकर के आपको बनाते हैं बॉडी, या कह सकते हैं हमारा शरीर, ठीक है। तो क्यों कहते हैं इसको जीवन की मूलभूत इकाई, क्योंकि जब सेल नहीं होगा तो ना टिश्यू होगा, ना अंग, अंग होगा, ना अंग तंत्र होगा और ना बॉडी होगा। तो इसीलिए हम इसको कहते हैं जीवन की मूलभूत इकाई, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर अंग तंत्र के मैंने लिख क्या रखा है, आप यहाँ पर देखिए।
तो अंग तंत्र यहाँ पर बहुत सारे हमारे हैं, जैसे आप देख सकते हैं श्वसन तंत्र और परिसंचरण तंत्र और जैसे कंकाल तंत्र और मांसपेशी तंत्र और तंत्रिका तंत्र और इतने सारे तंत्र मिलकर के बॉडी का निर्माण यानी शरीर का निर्माण करते हैं। इसीलिए गाइस जिसे हम कहते हैं जीवन की मूलभूत इकाई। तो अगर आपसे पूछ दिया जाए कि कोशिका को जीवन की मूलभूत इकाई क्यों कहते हैं, तो बस आपको यहाँ पर यह कहनी है कि अगर कोशिका न होता तो ना ऊतक होता, ना अंग होता, ना अंग तंत्र होता, ये सब नहीं होते तो हमारा शरीर कैसे बनता। इसीलिए इसको हम कहते हैं जीवन की मूलभूत इकाई, क्योंकि जीना और मरना सिर्फ कोशिका के हाथ में है, ठीक है। तो ये छोटी-छोटी बातें हैं जो कि आप आसानी से ख्याल रख सकते हैं। ओके, अब समझते हैं आगे की बातें, आपको बहुत ही आसानी से क्लियर हो गया होगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो मैं लिख क्या रखा हूँ, आप यहाँ पर ताकिए। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है कि शुक्राणु, शुक्राणु आरबीसी, रेड ब्लड cell, मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका होती है। जी हाँ, अगर आपसे पूछ दिया जाए कि मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका का क्या नाम है, तो गाइस यहाँ पर आपको ख्याल क्या रखनी है, आरबीसी या शुक्राणु। ओके, यह हमारे शरीर की क्या है, सबसे छोटी कोशिका है। और हमारे शरीर के, जी हाँ गाइस, हमारे शरीर का ही बात कर रहा हूँ, तो हमारे शरीर की सबसे बड़ी कोशिका का नाम क्या होता है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं तंत्रिका कोशिका। तो हमारे शरीर की सबसे बड़ी कोशिका का क्या नाम होता है, तंत्रिका कोशिका। तो ये छोटी बात है कि आपको समझ आई, ठीक है। और यहाँ पर मैंने लिख क्या रखा है, आप यहाँ पर आसानी से समझिए। तो यहाँ पर आप आसानी से समझेंगे तो लिखा क्या हुआ है कि संसार की सबसे बड़ी एकल कोशिकीय जो हमारा होती है वो होती है शुतुरमुर्ग का अंडा, जिससे आप नंगे आंखों भी देख सकते हैं। नंगे आंखों कहने का मतलब यह है कि आप बिना चश्मा और बिना सूक्ष्मदर्शी के आप देख सकते हैं। ओके, तो गाइस यहाँ पर अगला जो बात हमारा आता है कि संसार की सबसे छोटी कोशिका हमारा जो होती है जीवाणु, यहाँ हम इजीली कहेंगे तो बैक्टीरिया। तो ये छोटी-छोटी बात क्या आपको समझ आई, समझ आई हो तो यार वीडियो को लाइक कर देना और समझते हैं आगे की बातें कि और हम क्या-क्या चीज़ों को यहाँ पर सीखने वाले हैं। ओके, तो यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, अगला हमारा आ जाता है कोशिका के भाग। जी हाँ गाइस, अगला हमारा आ जाता है कोशिका के भाग। कोशिका के मुख्य घटक कौन-कौन से हैं, एक मुख्य भाग कौन-कौन से हैं, आप इजीली यहाँ पर समझेंगे। तो यहाँ पर आप समझेंगे तो यहाँ लिख, लिखा ही क्या हुआ है आप देखिए, तो यहाँ पर लिखा हुआ है कोशिका झिल्ली और यहाँ पर लिखा हुआ है कोशिका द्रव्य और एवं केंद्रक। तो ये छोटी बातें हैं जो आप आसानी से समझ पाएंगे। अब हम आपको समझाते हैं कि कोशिका झिल्ली क्या है और कोशिका द्रव्य क्या है और केंद्रक क्या है। ऐसे आपको यहाँ पर यह ख्याल रखने की अगर आपसे कोई पूछ देते हैं कि गाइस कोशिका झिल्ली और कोशिका द्रव्य और केंद्र क्या है, तो आपको कहना है कि यार कोशिका का भाग है, कोशिका का ये घटक है। ओके, तो ये डरनी नहीं है आप, मैं आपको अब इसके बारे में छोटी छोटी jankariya बहुत ही आसानी से दूंगा, ठीक है। अब चलिए आपको समझाते हैं कि यह आखिर कोशिका झिल्ली होती क्या है, ठीक है। तो साइज हम इसको छोटा करते हैं और आप यहाँ पर समझिए, यहाँ पर लिखा हुआ है कोशिका झिल्ली, अगर इंग्लिश में बात करें तो सेल्स मेम्ब्रेन। ओके, तो यहाँ पर आप देखेंगे तो मैं लिख क्या रखा हूँ, आप आसानी से समझिए। तो यहाँ पर आप समझेंगे तो कोशिका झिल्ली, जी गाइस कोशिका झिल्ली जंतुओं में, जंतुओं में यहाँ पर नहीं लिखा चुका है ना, तो जंतुओं में पाई जाने वाली सबसे बाहरी परत है। कोशिका झिल्ली जो होती है ना गाइस, वो आपको जंतु यानी हम जो हैं वो एक जंतु है, पेड़ पौधे भी हालांकि जंतु ही हैं, तो आपको यहाँ पर सजीव और निर्जीव में पता हो जानी चाहिए। तो गाइस यहाँ पर मैं आपको समझा के रहा हूँ कि कोशिका झिल्ली जो होती है वो जो हमारा जो कोशिका होता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कोशिका झिल्ली जंतुओं में पाई जाने वाली सबसे बाहरी परत होती है। फॉर एग्जाम्पल आप समझिए, ये हमारा कोशिका है, ठीक है, और कोशिका की ये बाहरी जो परत होगी ना, वे आपको क्या कहलाएगी, आपको कोशिका झिल्ली कहलाएगी। ओके, तो आपको यहाँ पर ख्याल रखनी होगी। और इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे तो लिखा क्या हुआ है कि जबकि पौधों में इस झिल्ली के बाहर एक मोटी परत होती है जिसे हम कहते हैं कोशिका भित्ति। जी हाँ गाइस, आपको यहाँ पर ख्याल क्या रखनी है कि अगर मानव की कोशिका का अगर बाहरी परत पूछ दिया जाए तो जिसे हम क्या कहेंगे, कोशिका झिल्ली। और पेड़ पौधे की बाहरी कोशिका का नाम पूछ दिया जाए तो जिसे हम क्या कहते हैं, कोशिका भित्ति। ओके, तो ये छोटी सी बात है, क्या आपको समझ आई? बस यहाँ पर आपको ख्याल क्या रखनी है कि यार मनुष्य का जो कोशिका है उसके बाहरी जो कोशिका की जो परत होती है उसको हम क्या कहते हैं, कोशिका झिल्ली कहते हैं। और पेड़ पौधे के जो कोशिका बाहर के जो आवरण होते हैं उनको क्या कहते हैं हम, कोशिका भित्ति कहते हैं। तो ये छोटी सी बात आपको समझ आ गई होगी। ओके, तो और समझते हैं कोशिका झिल्ली तो हमें समझ आ गई होगी। और अब हम समझते हैं कोशिका द्रव्य। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने लिख क्या रखा है, कोशिका द्रव्य। जय गाइस कोशिका द्रव्य। तो यहाँ पर आप आसानी से समझेंगे तो बहुत ही आसानी से मैंने लिख क्या रखा है, आप समझिए। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि यह एक जेली जैसा पदार्थ है जो कोशिका झिल्ली एवं केंद्रक के बीच में पाया जाता है। अब आपको समझना यह है कि यार कोशिका झिल्ली तो हमें पता होगा कि बाहर के आवरण क्या होता है, कोशिका झिल्ली होता है, लेकिन ये केंद्रक क्या है? तो बस आपको केंद्रक कुछ नहीं है, हमारा जो कोशिका इस तरह का होता है तो उसके मध्य भाग आपका कहलाता है केंद्रक। तो यह हमारा केंद्रक है, एग्जाम्पल आप समझिए, यह हमारा केंद्रक है और यह हमारा क्या है, कोशिका झिल्ली है। और इसके मध्य में जो जो पदार्थ होंगे ना, इसके मध्य में जो जो पदार्थ होंगे वही आपको क्या कहलाएंगे, कोशिका द्रव्य यहाँ पर कहलाएंगे। तो यह आपको छोटी सी बात समझ आई कि नहीं आई?
और यहाँ पर आप देख सकते हैं यह दानेदार अर्ध तरल तथा अर्ध पारदर्शक होता है, जिसमें विभिन्न कोशिका अंगक पाए जाते हैं। जी जी, जिसमें विभिन्न कोशिका के अंगक कहने का मतलब अंग यहाँ पर पाए जाते हैं, वो भी कोशिका के। तो कोशिका के जो अंग है जो आप देख सकते हो माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्जी और इसके बाद है राइबोसोम, हरितलवक और रसधानी। हरितलवक आपको जब आप पढ़ेंगे जंतु कोशिका और पादप कोशिका में अंतर, तो आपको हरितलवक उसमें पादप कोशिका में यहाँ पर आ जाती है। तो ये छोटी सी बात आपको समझ बहुत ही आसानी से आ गई होगी। ओके, तो क्या यह बात आपको समझ आएगी? ठीक है, तो अब हम समझते हैं आगे की बातें और आप आसानी से इसे समझ पाएंगे। कोशिका द्रव्य तो हम समझ लिए और अब हम समझते हैं केंद्रक आखिर ये होता क्या है। ओके, तो बहुत ही आसानी से समझते हैं आखिर ये केंद्रक होता क्या है, और जो कि हमारा लास्ट भाग है जो आप समझ पाएंगे। तो यहाँ पर लिखा क्या हुआ है आप आसानी से समझिए। तो गाइस यहाँ पर आप समझेंगे तो लिखा हुआ है कि यह कोशिका का सजीव संगठन, संगठन कहने का मतलब अंग भी यहाँ पर कह सकते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि यह कोशिका का सजीव संगठन यानी अंग है जो पराय कोशिका के मध्य में स्थित होता है। मैं आपको पहले ही बताया था तो यह कोशिका के क्या होता है, मध्य में स्थित होता है, लेकिन पौधों के मध्य में यह थोड़ा सा हटकर स्थित होता है, बीच से थोड़ा हटकर यहाँ पर स्थित होता है। और साधारणतः कोशिका सॉरी केंद्रक जो हमारा होता है क्या होता है, गोलाकार होते हैं। तो ये छोटी सी बात आपको बहुत ही आसानी से आ गई होगी कि हम केंद्रक किसे कहते हैं। ठीक है, तो अगर आपको कोशिका आ गई हो और कोशिका से रिलेटेड अगर आपको ये बातें समझ आ गई हो तो आज के video में यहीं और यहीं पर video को समाप्त करते हैं। मिलता है आपका भाई एक और नए दिन और नए video के साथ। और मेरी दी हुई जानकारी से अगर आप थोड़ा कुछ भी सीखते हो तो यार video को लाइक कर देना, और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं ऐसा ही video आपके सामने प्रतिदिन लाता रहता हूँ। ठीक है, तो मिलता है आपका भाई एक और नए दिन और एक और नए video के साथ। तब तक के लिए बने रहें और जुड़े रहें, और कोई दिक्कत हो तो नीचे ज़रूर लिखें।